शनिवार को भंडारा के अस्पताल के नवजात शिशु के देखभाल केंद्र में लगी आग ने 10 शिशुओं की जान ले ली, जबकि अन्य शिशुओं को बचा लिया गया। कायदा तो यह कहता है कि हादसे के तुरंत बाद इसकी प्राथमिक दर्ज की जानी चाहिए, लेकिन इस जांच में देरी क्यों? बहरहाल भंडारा में घटी घटना हादसा है या हत्या, यह सवाल कायम है। देखिए ये रिपोर्ट। शनिवार को भंडारा के अस्पताल में आग लगने से 10 नवजात शिशुओं की मौत हो गई। अब सवाल यह है कि उसकी मौत का जिम्मेदार कौन है? राज्य के गृह मंत्री अनिल देशमुख और स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने घटनास्थल का निरीक्षण किया और मामले की उच्च स्तरीय जांच के आदेश की जानकारी दी। उन्होंने यह भी कहा कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के भंडारा में आने पर इसके लिए एक समिति का गठन किया गया है। हालांकि इतनी बड़ी घटना को अंजाम देने में पुलिस की भूमिका पर सवाल उठाए जा रहे हैं। भंडारा पुलिस जानबूझकर किसी को बचाने की कोशिश तो नहीं कर रही, ऐसा संदेह व्यक्त किया जा रहा है। बहरहाल भंडारा में घटी घटना हादसा है या हत्या, यह सवाल कायम है। हादसे में पीड़ित परिवार को सांत्वना देना या मुआवजा देना एक औपचारिकता कही जा सकती है, लेकिन अस्पताल प्रबंधन द्वारा हुई इस लापरवाही को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। अगर निजी अस्पताल में भंडारा जैसा कोई हादसा होता तो अस्पताल के संबंधित डॉक्टरों और निदेशकों पर आरोप लगाया जाता और अब तक उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता। 48 घंटे बीत चुके हैं और किसी पर आरोप नहीं लगाया गया है। एक साधारण अपराध भी दर्ज नहीं किया गया। कौन बचा रहा है और किसे? जनता के बीच ऐसा सवाल है और कार्रवाई में देरी को लेकर आक्रोश भी। केवल पीड़ित मां-बाप को 5 लाख का मुआवजा देना कोई समाधान नहीं है। पूर्व ऊर्जा मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले ने इस मुद्दे को लेकर राज्य सरकार से कड़े सवाल पूछे हैं। नवजात देखभाल केंद्र को बिजली की आपूर्ति पिछले 7 दिनों से बंद थी, दबाव बढ़ता जा रहा था। चंद्रशेखर बावनकुले ने आरोप लगाया है कि इस पर ध्यान नहीं दिया गया। जिला सामान्य अस्पताल भवन का विद्युतीकरण ऑडिट नहीं किया गया है। अस्पताल ने विद्युत ऑडिट कराने के लिए मई 2020 से 3 बार स्वास्थ्य विभाग को पत्र लिखा गया था। जिम्मेदार मंत्री ने घटना के बाद इस्तीफा देने की नैतिकता नहीं दिखाई। भारतीय जनता पार्टी नेता राम कदम ने आरोप लगाया है कि नवजात के माता-पिता को मीडिया से बात नहीं करने की धमकी दी जा रही है। मीडिया के बढ़ते दबाव और जनता के आक्रोश को देखते हुए भी प्राथमिकी दर्ज नहीं की गई है। हालांकि जांच समिति का गठन यह भी एक दिखावा ही कहा जा सकता है। देखना यह है कि जांच किस अंजाम तक पहुंचती है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BC news nagpur.